Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि वैकेंसीज आपकी आउट की गई है ISI Kolkata से, यानी कि इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट जो कि कोलकाता में स्थित है, इसका हेडक्वार्टर। यहाँ से वेरियस पोस्ट के लिए वैकेंसीज आउट की गई है, जिसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए। अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है, ग्रेट अपॉर्चुनिटी है, परमानेंट जॉब से बहुत ही अच्छी खासी लेवल की एक पोस्टिंग वाली यहाँ पर जॉब सिक्योरिटी एंड सैलरी भी आपको मिलेगी। प्रमोशन की सुविधा सारी अच्छी खासी होती है यहाँ पर। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई कीजिएगा आप सभी कैंडिडेट के लिए। तो चलिए Official Notification के जरिए फुल डिटेल्स की जानकारी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। साथ में हम जानेंगे कि कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं, eligibility condition, selection process, application process आपका क्या होने वाला है। Let start now. इससे पहले मैं बताना चाहता हूं, चैनल को अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। एंड इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो ये रही आपकी official notification Indian statistical institute द्वारा जारी की गई है। टोटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में आती है, आपको पता है मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स के अंडर में ये जो आपकी इंस्टीट्यूट है वो आती है। चलिए अलग-अलग पोस्ट की हम सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, इस वीडियो को देखिएगा, सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला पोस्ट है इंजीनियर इलेक्ट्रिकल ये की, यहाँ पर देख सकते हैं पीओड के लिए टोटल सैलरी आपकी चौवालीस हज़ार से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार रहेगी, पैंतीस साल एज लिमिट है। और इसमें आपके पास बीई होनी चाहिए, degree in electrical engineering with two year experience, आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए। प्लेस आप देख सकते हैं हर पोस्ट के नीचे लिखा होगा। Next vacancy engineering assistant civil में वैकेंसी है, सेम यहाँ पर सैलरी होगी, दो वैकेंसीज है। हायर सेकेंडरी ट्वेल्थ पास होनी चाहिए with diploma at least three year duration relevant field या फिर one year experience then apply कर सकते हैं गाइस। नेक्स्ट वैकेंसी है इंजीनियर असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल ये में, यहाँ पर दो वैकेंसी है, सेम आपकी सैलरी और एज लिमिट रहेगी, ट्वेल्थ पास वाले अप्लाई कर पाएंगे, diploma in last three year और आपकी प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होनी चाहिए, सुपरवाइजर लाइसेंस होनी चाहिए इलेक्ट्रिकल का, आप एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए। नेक्स्ट वैकेंसी इलेक्ट्रिकल की सॉरी इलेक्ट्रिशियन की वैकेंसी है, यहाँ पर टोटल नौ पोस्ट पर वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें से कैटेगरी वाइज आप इसे डिवाइड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो सैलरी मिलेगी इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ के बीच में आपकी सैलरी रहने वाली है पे लेवल थ्री के अनुसार। तो अच्छी खासी सैलरी है। एज लिमिट अठारह साल से लेकर पैंतीस साल के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आपके पास क्वालिफिकेशंस यहाँ पर स्कूल फाइनल ईयर आपके पास होनी चाहिए, then equivalent with ITI certificate या फिर टेंथ पास या फिर उसके इक्वालमेंट, देन उसके बाद आपके पास आईटीआई की सर्टिफिकेट होनी चाहिए जो कि permit equivalent to electrical wireman. देख सकते हैं क्लास क्या होना चाहिए, ए का बी, दो सी, इस तरह से फोर क्लासेस होते हैं, उस तरह का electrical wireman class pass out होनी चाहिए।
इलेक्ट्रिकल वायरमैन, यानी कि आपने इलेक्ट्रिशियन से आईटीआई किया है, ट्रेड से आप एलिजिबल हो, देन वायरमैन से किया, अब यहाँ पर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। क्लास यहाँ पर देख सकते हो, जो कि आपके पास जो है परमिट इलेक्ट्रिकल वायरमैन क्लास की आपके पास यहाँ पर सर्टिफिकेट डिमांड की गई है। Next vacancy operator cum mechanic के लिए पोस्ट है यहाँ पर। यहाँ पर छः वैकेंसी है, सेम सैलरी होगी इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ, अठारह से पैंतीस एज लिमिट है। यहाँ पर क्लास एट विद आईटीआई की सर्टिफिकेट होनी चाहिए रिलेवेंट ट्रेड, जैसे कि यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन, इलेक्ट्रिशियन ट्रेड वाले इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं ऑपरेटर कम मैकेनिक में, या फिर school final equipment solve process lift operator, इसकी भी आपने ट्रेड से किया है with permit equipment to electrical wireman class one B आपके पास सर्टिफिकेट, या फिर लास्ट देख सकते हैं with last five year experience यहाँ पर डिमांड रखी गई है गाइस। देख सकते हैं यहाँ पर डिमांड रखी गई है पाँच साल एक्सपीरियंस की, ऑपरेटर कम मैकेनिक में अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, बट आपके पास इलेक्ट्रिकल वायरमैन क्लास बी की आपके साथ सर्टिफिकेट चाहिए। नेक्स्ट है आपकी ड्राइवर की वैकेंसी एक पोस्ट पर, यहाँ पर भी सैलरी आईटीआई वालों के लिए सैलरी सब में सेम होगी, इक्कीस हज़ार सात सौ लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ, एज पैंतीस साल। इसमें भी आपके पास टेंथ पास देख सकते हैं, इक्वालिटी नॉलेज एक्सपीरियंस होनी चाहिए। एक उसके बाद knowledge experience for driving of type of vehicle, अलग अलग टाइप व्हीकल की ड्राइविंग का नॉलेज होना चाहिए। Must process driving licence with light and heavy vehicle का, यानी कि एच एम वी आपका जो है वो लाइसेंस होना ज़रूरी है, या फिर लाइट एच वी है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका कुक की वैकेंसी एक पोस्ट पर उन्नीस हज़ार नौ सौ से सैलरी स्टार्ट होगी, तिरसठ हज़ार तक जाएगी, अठारह से पैंतीस एज लिमिट है। ट्वेल्थ पास कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। देन अगर आपने ट्रेड रिलेटेड कोई सर्टिफिकेट किया है, फिर डिप्लोमा हॉकी में कुक में किया है, आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई आईटीआई किए हैं और कुक में, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है असिस्टेंट लाइब्रेरी एक ही पाँच वैकेंसी है, सेम सैलरी आईटीआई लेवल की मिलेगी। हायर सेकेंडरी ट्वेल्थ पास वाले अप्लाई कर सकते हैं। लाइब्रेरी साइंस आपके पास होनी चाहिए और टाइपिंग स्पीड थोड़ी सी कंप्यूटर नॉलेज यहाँ पर डेटा एंट्री रिलेटेड ज़रूरी है। असिस्टेंट लेबोरेटरी ये की पोस्ट है, यहाँ पर जो वैकेंसी तीन है, इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ सैलरी दी जाएगी, पैंतीस एज लिमिट रखी गई है। हायर सेकेंडरी यानी ट्वेल्थ पास प्रेफरेंसी आप देख सकते हैं, साइंस विथ रिलेवेंट सब्जेक्ट में होनी चाहिए, अप्लाई कर सकते हैं। देन वन ईयर की experience relevant field and knowledge computer operating data entry जो कि इसेंशियल है, अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर असिस्टेंट आप देख सकते हैं रेफ्रो फोटो के लिए, और इसमें बात करें एक पोस्ट पर है, सैलरी आईटीआई लेवल की रहेगी, higher twelfth pass candidate science के साथ होनी चाहिए, सब्जेक्ट रिलेवेंट वोकेशनल स्ट्रीम और वन ईयर की एक्सपीरियंस नॉलेज ऑफ कंप्यूटर का ज़रूरी है। नेक्स्ट है असिस्टेंट फॉर्म ये की, और यहाँ पर भी सैलरी रहेगी सेम, ट्वेल्थ पास अप्लाई कर सकते हैं, साइंस विथ रिलेवेंट सब्जेक्ट फील्ड में होनी चाहिए, आपका वोकेशनल स्ट्रीम यहाँ पर भी, और एक साल की सर्टिफिकेट आपके पास मांगी गई है, एक्सपीरियंस की नॉलेज थोड़ी सी कंप्यूटर की ज़रूरी है। देखिए आपने जहाँ पर भी एज देखा होगा 18 से 35, 18 से 35, यानी सभी कैंडिडेट 18 से 35 कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो एक हाईएस्ट एज लिमिट रखी गई है और इसके बीच में रिलैक्सेशन भी दी जाएगी, जैसे कि एस टी एस सी वालों को 5 साल की एंड ओ बी सी वालों को 3 साल की, पी डब्ल्यू डी 10 साल की छूट भी आपको मिलेगी कैंडिडेट। अब सिलेक्शन कैसे होगा गाइस, तो टेंटेटिव आपकी यहाँ पर रिटन टेस्ट होने वाली है। रिटन टेस्ट आपकी ऑनलाइन ही एग्जाम्स होगी यहाँ पर, जो कि डिक्लेयर नहीं किया गया है कि कब तक एग्जाम्स आगे होगी, बिकॉज कोविड नाइन्टीन का क्राइसिस को देखकर गवर्नमेंट एक डेट डिक्लाइन करेगी। होपफुली 1 से 2 मंथ में आपकी एग्ज़ाम इसकी डिक्लेयर कर ली जाएगी। कहाँ पर लेना, इंडिया के ऑल ओवर जो सिटीज़ हैं, जैसे कि मान लीजिए मैं झारखंड से हूँ, मैं यहाँ से अप्लाई करूँगा तो मेरी जो से एग्जामिनेशन सेंटर होगी वो रांची होगी। इसी तरह से आपका भी होगा, जैसे कि आपकी कैपिटल में एक एक सिटी यहाँ पर तैयार की जाएगी फॉर एग्ज़ाम्स के लिए। अब बात करें फॉर्म फी की फॉर्म फिलअप की क्राइटेरिया को लेकर, तो date of opening online application 1 जुलाई यानी कि टुडे ऑनगोइंग आज से स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट इसकी ऑनलाइन फॉर्म की जो रखी गई है 23 जुलाई 2021 तक रखी गई है। तो 23 दिन आपके हाथ में टाइम है, जो भी कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकते हैं, एलिजिबल हैं, ज़रूर अप्लाई करें। कुछ खास एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, होपफुली लगभग सभी इसमें अप्लाई कर ही सकते हैं। का-, काफ़ी सारे यहाँ पर फ्रेशर भी एलिजिबल हैं, तो अपने हिसाब से अप्लाई करें। अपॉर्चुनिटीज़ अच्छी खासी है, जॉब सिक्योरिटी है, परमानेंट वैकेंसी है, तो प्लीज़ इस तरह का जो वैकेंसी जब आए ना तो इसे जाने मत दीजिएगा। अब इसमें मैं एग्ज़ाम प्रोसेस की मैं डिस्कस करूंगा, यानी कि सिलेबस के बारे में और ऑनलाइन फॉर्म के बारे में। अगर इससे रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए, फॉर्म कैसे फिल करनी है, अदर देन जैसे कि, अ, सिलेबस क्या होगा, एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, क्योंकि ये सब चीज़ें ऑफिशियल में इसकी जानकारी नहीं दी गई है। आप इसे डिटेल में जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बताएं, मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा। और इसका नोटिफिकेशन का लिंक आपको टेलीग्राम चैनल success dilip का ज्वाइन कीजिए, ध्यान रखिएगा success dilip Telegram channel join कीजिए, वहाँ पे सारी चीज़ें पीडीएफ आपको मिलती रहेगी। डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया गया है, डाउनलोड कर लीजिए। होपफुली वीडियो यूजफुल लगी हो, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।